सो फ्रेंड अभी आप देख सकते हैं अपना photoshop ओपन कर लिए हैं। अब photoshop में आने के बाद आपको उस आधार कार्ड को इसमें ओपन करना होता है जिसका आपको प्रिंट करना है। और फ्रेंड देख सकते हैं आप हमारे यहाँ पे Action File हमारे पास है, जो कि मैं सारा काम अपना एक्शन के थ्रू करता हूँ। बस एक बटन प्रेस करता हूँ और हमारा सारा का सारा काम ईजिली हो जाता है। तो अगर आपको Action File से करना है तो आप उसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उसको देख करके Action File डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी मैं आज आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप किस तरह से आधार कार्ड को प्रिंटेबल एरिया में फिट कर सकते हैं, पीवीसी कार्ड के साइज में बना सकते हैं कि आप किसी भी कार्ड को उस प्रोसेस को बना लें कभी भी। और अगर आपको Action File चाहिए तो आप यहाँ से ले सकते हैं, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे डायरेक्ट उस कार्ड को ओपन करेंगे जिसको हमें प्रिंट करना है। तो हम डबल क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम जहाँ कहीं भी अपना आधार कार्ड रखे होंगे उसको हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। अभी फ्रेंड आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे एक आधार कार्ड सिलेक्ट कर लिया और इसको हम ओपन पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद हमें इसका पासवर्ड डालना होगा, तो हम यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे और पासवर्ड डालने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे कि ओके पे क्लिक करेंगे। आप जैसे ओके पे क्लिक करेंगे आपका आधार कार्ड इसमें ओपन हो जाएगा। इन केस अगर आपका आधार कार्ड इसमें ओपन नहीं होता तो उसके बाद उसके लिए आप क्या करेंगे कि जैसे मान लीजिए मेरा यहाँ पे ओपन नहीं हुआ, मैं यहाँ से इसको कट करता हूँ और यहाँ पे मैं देखिए नीचे इमेज रेडी का ऑप्शन है, सिंपली आप इमेज रेडी पे क्लिक करेंगे तो आपका जो जैसे photoshop है वैसे इस तरह से इमेज रेडी भी ओपन हो जाएगा। अब इमेज रेडी ओपन होने के बाद आपको उस कार्ड को इमेज रेडी में ओपन करना होगा। इसके बाद हम जंप करेंगे तो हमारा photoshop में, जैसे मैं मान लीजिए यहाँ पे ले लेता हूँ ये वाला और इसका मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल के और इसके बाद मैं ओके पे क्लिक करूंगा तो हमारा इमेज रेडी में इजीली ओपन हो जाएगा। अब देखिए इमेज रेडी में ओपन होने के बाद आपको बिथ है तो बिथ को इसको पूरा हटा करके टू फाइव डबल जीरो बिथ कर देनी है और ओके पे क्लिक कर देनी है, आपका कार्ड इसमें ओपन हो जाएगा। इसमें ओपन होने के बाद आपको चाहे तो उसमें आप photoshop में उसको जंप करा सकते हैं। तो हम वेट करते हैं, देखते हैं हमारा कार्ड इसमें ओपन हो जाएगा। अब हमें इसको photoshop में लाना होगा तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए photoshop का आइकन बना है, इस पर क्लिक करेंगे या फिर अपने कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और यम बटन को प्रेस करेंगे तब भी हमारे जो है photoshop में एक कार्ड चला जाएगा। देखिए इस तरह से कार्ड आ गया। अभी आपको इस कार्ड को प्रिंट करना है और हम चलिए पहले यहाँ पे Action File यहाँ से कट कर देते हैं पूरी तरह से। अब हमें आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप दिखाते हैं। देखिए हमारा एक कार्ड इस तरह से आ गया। अब आपको इस कार्ड को प्रिंट करना होगा। सबसे पहले आपको इसको क्रॉप करना होगा। सो फ्रेंड अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये जो कार्ड है, अभी हमें क्रॉप करने के लिए यहाँ पे हम क्रॉप टूल को लेंगे और इसके बाद इस कार्ड को यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए हमने यहाँ पे इसको फ्रंट वाला पूरा सेलेक्ट कर लिया, इतना आ गया। अभी हम ओके पे क्लिक कर देंगे, हमारा फ्रंट साइड इस तरह से आ गया। अभी हम कंट्रोल ए करेंगे, कंट्रोल सी करेंगे, फिर कंट्रोल एन करेंगे। कंट्रोल एन करने के बाद प्रीसेट साइज में यहाँ पे आएंगे और इसमें से हम ए फोर पेपर सिलेक्ट करेंगे और चाहे तो आप यहाँ पे इसका नाम भी दे सकते हैं, जैसे आप किसी भी डॉक्यूमेंट का नाम देते हैं तो हम यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं आधार कार्ड। इसके बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे। अभी ए फोर का पेपर हमारा आ गया। अभी हम क्या करेंगे, इस यहाँ पे मूव टूल लेंगे, इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हमने कंट्रोल भी करना है, कंट्रोल भी हमने कर दिया क्योंकि हमने वहाँ पे उसको कॉपी किया था। अभी हम इसको साइड करते हैं और यहाँ से फिर हम इस पे आते हैं। इस पे आने के बाद हम इसको मैक्सिमाइज करते हैं, एडिट पे जाते हैं, स्टेप बैकवर्ड पे क्लिक करते हैं। इसके बाद फिर से एडिट पे, फिर से स्टेप बैकवर्ड या फिर अल्ट कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे। देखिए हमारा यहाँ से फिर से पूरा वाला पेज आ गया था। अब हम फिर से स्क्रॉल करेंगे और अभी हमने क्या किया था कि अभी हमने यहाँ पे फ्रंट साइड लिया था, अभी हम बैक साइड को क्रॉप करेंगे। तो हम फिर से क्रॉप टूल लेंगे यहाँ पे और फिर से क्रॉप टूल इसको हम सेलेक्ट करेंगे जिस तरह से हमें कार्ड को पूरा परफेक्ट साइज में हमारा आना चाहिए। अभी मैं ये इधर साइड का भी सही से कर लेता हूँ। देखिए इस तरह से आपको ओके पे क्लिक करना है, इसको भी कंट्रोल ए करना है, कंट्रोल सी करना है और इसके बाद हम इसको मिनिमाइज करते हैं, ए फोर पे आते हैं, कंट्रोल भी करते हैं और इसको हम यहाँ से पूरी तरह से कट कर देंगे। और इसके बाद अब देखिए हम अब इसको पूरा मैक्सिमाइज कर लेते हैं। इसके बाद कंट्रोल टी करेंगे हम। कंट्रोल टी करने के बाद हम क्या करेंगे, बिथ है तो बिथ आपको यहाँ पे पूरा हटा देना है और यहाँ पे बिथ में आपको एट फाइव एम एम मिलीमीटर, इसके बाद हाइट में आपको फाइव फाइव एम एम डालेंगे और इसके बाद आप यहाँ पे क्या करेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। और इसके बाद आप यहाँ पे एडिट पे जाएंगे, स्ट्रोक पे जाएंगे, टू पिक्सल का हम सेंटर में स्ट्रोक लगाएंगे और यहाँ पे कलर आपका ब्लैक होना चाहिए। अगर आपका मान लीजिए इस पर क्लिक करेंगे, अगर आपका रेड हो कोई और हो तो आपको यहाँ पे लास्ट में नीचे आकर के ब्लैक कलर सेलेक्ट करना है, ओके पे क्लिक करना है, देन ओके पे क्लिक कर लेना है। अब इसके बाद अपने कीबोर्ड से भी बटन प्रेस करेंगे और इसको यहाँ पे ऊपर ड्रैग करते हुए लेके जाएंगे, छोड़ देंगे। देखिए इस तरह से हमारा आ गया। अभी इस तरह से हम क्या करेंगे कि ये फ्रंट वाला जो है इस पर हम यहाँ पे अपना माउस ओवर लाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से लेयर वन इसको सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल टी करेंगे और सेम सेटिंग हम इसमें भी करेंगे, एट्टी फाइव एम एम डालेंगे और इसके बाद यहाँ पे फिफ्टी फाइव एम एम डालेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे, एडिट पे जाएंगे, स्ट्रोक पे जाएंगे, सेम सेटिंग रहेगी, ओके पे हम क्लिक करेंगे और इसको भी हम जो है इसको यहाँ पे पूरा का पूरा परफेक्ट साइज में कर लेंगे। और अभी देखिए हम यहाँ से क्या करेंगे फ्रेंड, इसको हम थोड़ा जूम करते हैं। अभी देखिए इसका कलर वगैरह हमें बनाने के लिए, कलर बनाने के लिए क्या करेंगे हम कि हम यहाँ से ये वाला टूल लेते हैं, या अपने कीबोर्ड से आप यम बटन प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ पे रेक्टेंगल मार्की टूल इनेबल हो जाएगा। इसको हमने सिलेक्ट कर लिया और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो बच्चे का फोटो है या फिर जिसका भी फोटो है, हम इसको यहाँ पे फोटो को इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ से फोटो सेलेक्ट हो गया हमारा और इसके बाद हमें सेलेक्ट पे जाना है और इनवर्स पे जाके क्लिक कर देना है। इसके बाद हम यहाँ पे इमेज पे जाएंगे, एडजस्टमेंट पे जाएंगे, लेवल पे जाएंगे।
लेबल पे जाने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि इस पे आने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको पॉइंट सिक्स ज़ीरो इतना सेलेक्ट करना है और ओके पे क्लिक कर देना। अभी देखिए इस कलर से इस कलर में काफ़ी डिफरेंस आ गया था। आपका कोई भी कार्ड हो आपको पॉइंट सिक्स ज़ीरो करना है। इसके बाद कंट्रोल डी कर देंगे, इसके बाद भी बटन प्रेस करेंगे, इसके बाद इस पे आएंगे, यहाँ से लेयर टू को सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद फिर से हम क्या करेंगे, यहाँ पे मार्केट टूल ले लेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और जो क्यूआर कोड है अभी हम क्यूआर कोड को पूरी तरह से यहाँ पे इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे कि हमें क्यूआर कोड में कोई कलर वगैरह नहीं करना है। इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद फिर से हम सेलेक्ट पे जाएंगे, इन्वर्स पे जाएंगे, इमेज पे जाएंगे, एडजस्टमेंट पे जाएंगे, लेवल पे जाएंगे और यहाँ से हम इसको भी हटा करके पॉइंट सिक्स जीरो करेंगे और इसके बाद हम ओके पे बटन पर क्लिक करेंगे और अभी आप देख सकते हैं हम भी बटन प्रेस करेंगे। अभी देखिए दोनों कार्ड हमारा बराबर आ गया। हम इसको पूरा यहाँ से इस तरह से कर लेंगे। अभी फ्रेंड देखिए हमारा पूरा का पूरा कार्ड परफेक्टली बन चुका है, इसमें अब कोई दिक्कत नहीं। अब इसको डायरेक्ट आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। इसी तरह से आपको कार्ड को ओपन करना है। किसी का भी, अमित के बच्चे का आधार कार्ड हम आपको दिखाए हैं, आप किसी का भी आधार कार्ड इस प्रोसेस से बना सकते हैं। हम इसको मिनिमाइज करते हैं और फ्रेंड देखिए अब इसको प्रिंट करने के लिए आप यहाँ पे जाएंगे फाइल वाले ऑप्शन पे और यहाँ से प्रिंट विद प्रीव्यू इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से स्केल टू फिट मीडिया कर देंगे और जिस तरह से आप प्रिंट आउट निकालते हैं उस तरह से आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। सो फ्रेंड आशा करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी यूजफुल लगा होगा। अगर आपका इसमें कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। बाकी अगर आपको किसी भी कार्ड, किसी भी डॉक्यूमेंट को ऑटोमेटिक प्रिंट करने का Action File चाहिए तो उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस Action File के पूरे बंडल को डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बाद हमारी अलग अलग वीडियोस देख करके आप किसी भी कार्ड को ईजिली वन क्लिक में बना सकते हैं। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।